हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है Foundations Classes में, और आप मेरे साथ भी और भी सर को देख रहे होंगे। तो बेसिकली अभी हमने जब स्टार्ट किया था आप लोगों की डिमांड पे, क्योंकि देखिए ये आ, मेरा चैनल नहीं है, ये आप सबका चैनल है और ये आप सबका परिवार है। तो जब हमने स्टार्ट किया था तो आप सब लोगों के काफ़ी रिक्वेस्ट से स्टार्ट किया था। स्टार्ट मैंने केवल मैथ्स से की थी, फिर हमारे साथ सर जुड़ते गए, निखिल सर जो पढ़ रहे होंगे अभी बच्चे बहुत सारे, और निखिल सर के साथ साथ अब हमारे साथ तीरे तीसरे शख्स हैं, और जो सर हैं आप लोगों को पढ़ाएंगे फिजिक्स। अब ये भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और अब हम लोग मैथ्स फिजिक्स सर पढ़ाएंगे और केमिस्ट्री और बायोलॉजी सर पढ़ाएंगे, पूरी डील करेंगे। तो अब सब तीनों लोग मिल के आप सभी की जो अभी बेसिक फाउंडेशन होता है आईआईटी का, वो हम लोग क्रैक करेंगे। और नाइन्थ का जो बैच है, जो अभी नया बैच आने वाला है, नया बैच, उसमें हम लोग तीनों लोग पढ़ाने वाले हैं। सर आपको केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ाएंगे, मैं मैथ्स पढ़ाऊंगा जैसा जानते हैं, और फिजिक्स सर पढ़ाएंगे। तो सर के बारे में जान चुके हैं, मेरे बारे में भी आ, समझ चुके हैं, बट अभी सर के बारे में जानना ज़रूरी है। सर बताइए आप क्या 9th क्लास में कैसे अप्रोच रखने वाले हैं कि आ, क्लास नाइन्थ का बच्चा आईआईटी और अच्छा कर पाए, आईआईटी का बेसिक क्लियर कर पाए, आईआईटी नीट का, और नीट में बच्चों का मोस्टली फिजिक्स बहुत वीक होता है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि फिजिक्स का कुछ ऐसा रखा जाए कि जो आपको डीप तरीके से मिल पाए और मैथ्स में भी हम बहुत अच्छा समय दे पाए, क्योंकि जब हम दोनों सब्जेक्ट अलग अलग डील करेंगे तो ज़्यादा समय दे पाएंगे। तो आप उन चीज़ों को बेनिफिट पाने के लिए आप सभी चीज़ों को एक गहराई से समझ पाएंगे। तो सर बताइए कि क्लास नाइन्थ के लिए कैसे स्कोरिंग रहेगा, जो Board Exam उसमें आप कैसे क्या इंप्लीमेंट करने वाले हैं, और जो हमारा ये कोर्स है, जो पेड कोर्स आने वाला है, इसमें फिजिक्स का क्या किस तरीके से आप क्राइटेरिया रखने वाले हैं, please sir.
So <clears throat> first of all thank you Nitin sir. So hello बच्चों, और मेरा नाम अवनीश है और मैं आपकी जो 9th क्लास है उसकी फिजिक्स की सीरीज़ में मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है फिजिक्स को लेके पढ़ाने का, तो बेसिकली हम लोगों ने, हम चाहते तो क्लास टेंथ से भी स्टार्ट कर सकते थे, बट नाइन्थ से जो हमने स्टार्ट किया है वो पूरा का पूरा अगर आप सिनेरियो देखें, अगर आप हमारा करिकुलम देखें तो करिकुलम कुछ ऐसे डिवाइडेड है कि जो आपका नाइन्थ का कंटेंट रहता है वही जाके इलेबरेट हो जाता है क्लास इलेवेंथ में, और जो क्लास टेंथ का जो आपका करिकुलम रहता है वो इलेबरेट हो जाता है, बहुत ज़्यादा डिटेल में चला जाता है क्लास ट्वेल्थ में। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको नाइन्थ को कंसेप्चुअली कोर स्ट्रांग बन, बनाया जाए तो आप उसको बहुत अच्छी तरीके से कॉम्पिटिटिव लेवल में, चाहे वो आईआईटी हो चाहे वो जेई हो, आप उसको बहुत आराम से इलेवेंथ पे स्कोर कर सकते हैं और नो डाउट आपके बेसिक कंसेप्ट भी बहुत अच्छे रहेंगे। मोर कंसिडरेशन अगर हम बात करें क्लास नाइन्थ टेंथ और वही बच्चे जो टेक्निकली साउंड करते हैं या टेक्निकली प्रिपेयर करने वाले हैं नीट के लिए, तो मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस रहा है, मैंने जिन टीचर से पढ़ा है उनका भी यही कहना था कि देखिए अगर आप इसको, अगर आप चाह रहे हैं कि आप क्लास, अगर आप नीट में देखिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कहाँ पे आ जाती है बच्चों के लिए कि केमिस्ट्री भी वो कर लेते हैं बहुत अच्छे से।
बायोलॉजी तो उनका कोर सब्जेक्ट होता है, उसमें भी वो बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं, लेकिन नीट के लिए जो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव, सबसे ज़्यादा जो डिफिकल्ट साबित होता है वो होता है फिजिक्स। तो मेरा ये अपना खुद का मानना है कि जो भी ज़्यादातर सीबीएसई के बच्चे हैं वो जब भी अपनी ऑप्शनल चूज़ करते हैं या जब भी वो जाते हैं कोर फंडामेंटल्स की तरफ, तो उनके लिए मैथ चैलेंजिंग, फिजिक्स चैलेंजिंग इसलिए हो जाता है क्योंकि मैथ उनके लिए चैलेंजिंग होती है। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप मेरे पे ट्रस्ट करते हैं और आप ऐसा मान सकते हैं कि आप मैथ को पैरेलली लेके चल सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। इधर नॉट, आप जब आप अपने इलेवेंथ की चॉइस करें तो जितने भी नीट के बच्चे, जितने भी बच्चे जो बायोलॉजी ले रहे हैं और नीट को एम कर रहे हैं, बहुत अच्छी रैंक में एम कर रहे हैं, तो आप उनको क्या करना चाहिए आपको कि बेसिकली आपको मैथ को एज अ ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको लेके चलना चाहिए। मतलब आपका जो बेसिक कोर होना चाहिए वो होना चाहिए मैथ, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, और ऑप्शनल में आपके पास जो इंग्लिश रहता है वो मैंडेटरी रहता है। तो आपके पूरे तरीके से फाइव टू सिक्स सब्जेक्ट्स आपके कवर हो जाएंगे। क्योंकि आप मैथ्स लेके चल रहे होंगे तो आपकी फिजिक्स भी उतनी ही स्ट्रांग हो जाएगी। इवन दो आप मैथ्स में एक बेस, बेस लाइन कंसेप्ट्स को आप कवर करेंगे, बट एक्चुअली होता क्या है कि देखिए फिजिक्स में पूरा का पूरा अगर आपने पढ़ा हो, मतलब बहुत सारी बुक्स होती हैं, कुछ बुक्स में ऐसा फॉलो होता है कि कहा जाता है कि for physics maths is a clerk. तो आप बिना मैथ के लेके अगर आप, आप अगर आपके मैथ्स के जो फंडामेंटल्स है, जैसे कि कोर इंजीनियरिंग डोमेन की अगर हम बात करें तो कैलकुलस हो गई, डिफरेंशियल्स हो गई, आप इनके बगैर ग्राफ्स हो गए, इनके बगैर आप फिजिक्स के कोर फंडामेंटल्स को आप नहीं समझ सकते जब तक आप उन मैथ के उन कंसेप्ट्स को लेके ना चलें। तो मेरा ऐसा मानना है कि जब हम नाइन्थ में भी पढ़ाएं आपको, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल में नाइन्थ में आप फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ेंगे तो बहुत ऐसा रेयर कोई होगा जो आपको वेक्टर क्वांटिटीज या टेंसर क्वांटिटीज के बारे में पढ़ाएगा। बट मेरा ऐसा मानना है कि क्यों, क्योंकि वो बाद में आपको यूज होने वाली, तो हम कुछ ना कुछ कोर कंसेप्ट्स इलेवेंथ से इंट्रोड्यूस करेंगे, इलेवेंथ से उठाएंगे और नाइन्थ में भी उसको पिक्चराइज करते रहेंगे ताकि आपको ये पता चलते रहे कि पर्टिकुलर चीज़ के आगे और कौन से वेरिएंट्स हैं और कौन से फॉर्म्स हैं, ताकि आप उनको ब्रॉडर स्कोप में और बेटर वे में एनालाइज कर पाएँ। तीसरा जो मेरा रिसर्च कहता है वो ये कहता है कि अगर आपने कभी भी, मतलब मैं वैसे प्रमोट नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर आपने कभी भी देखा हो तो क्लास नाइन्थ में ही आपको सबसे पहले ग्राफिकल एनालिसिस के बारे में बताया जाता है। तो अगर आपके मैथमेटिकल टूल्स बहुत अच्छे हैं, जो मैथमेटिकल टूल्स लगते हैं फिजिक्स को सॉल्व करने के लिए, अगर आपके वो मैथमेटिकल टूल्स बहुत अच्छे हैं तो आप नो डाउट आप दुनिया के कोई भी क्वेश्चंस लगा सकते हैं, क्योंकि आप इक्वेशंस तक तो डेराइव करके पहुंच जाओगे यूजिंग फिजिक्स। अंडर कंसेप्ट आपको अच्छे हैं तो आप मैथमेटिकली तो आप उसके रिलेशंस को बना पाओगे, लेकिन इसके बाद उसको रिजॉल्व कैसे करना है, कब उसका मैक्सिमा निकालना है, कब उसको मिनिमा निकालना है, कब किस वेक्टर किस वेक्टर क्वांटिटी में उसका बिहेवियर कैसा होता है, कब उसका रिजोल्यूशन निकालना होता है, ग्राफ में वो कैसा दिखेगा। तो इसके लिए जो आपको कोर फंडामेंटल चाहिए होता है एक मैथ्स में जो लगता है, वो फिजिक्स को हम डाइल्यूट करके फिजिक्स में इसको कैसे यूटिलाइज करने वाले हैं वो पढ़ेंगे। और आपको बहुत मज़ा आएगा, इस चीज़ की मेरी गारंटी है।
बिल्कुल।
Thank you very much.
Sir आप अपना नाम नहीं बताए बच्चों को, नाम बताइए।
नाम सर मैंने बताया वैसे अवनीश अवनीश कुमार शर्मा नाम है मेरा।
तो अवनीश सर आपको फिजिक्स पढ़ाएंगे, जैसा कि आप अब समझ चुके हैं, तो कमेंट सेक्शन में सर का नाम जरूर मेंशन करिएगा मेरे प्यारे बच्चों। और निखिल सर आप बताइए केमिस्ट्री और बायोलॉजी को एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बच्चों ने तो खून पी लिया था मेरा, तो आप बताइए उसको किस तरीके से क्या केमिस्ट्री और बायोलॉजी को आप बिल्कुल इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, तो प्लीज़ बताइए।
धन्यवाद सर। देखिए बच्चों, जो केमिस्ट्री है वो तो आपका मतलब सिलेक्शन कराने के लिए नीट और जेई में बहुत इंपॉर्टेंट है, रैंक बनाती है, क्योंकि आप उसमें 45 सवाल आते हैं नीट में, उसमें आप अगर 40 प्लस निकाल ले जाते हैं तो अच्छी रैंक मिलेगी। बायोलॉजी तो आपका कोर है ही है, बायोलॉजी में तो इस समय 340 प्लस लाना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और मैं बीच में एक बात मेरे को याद आ रही है कि आ, मैंने इंटरप्ट किया, सॉरी सर। एक्चुअली जो सर ने एक बात बोली कि जिसकी देखो ये बिल्कुल कॉमन सी चीज़ है कि जो नाइन्थ और टेंथ का होता है बच्चों, जिसकी मैथ्स अच्छी होती है उसकी ऑटोमेटिकली फिजिक्स होती है, अच्छी होती है, एम आई राइट?
बिल्कुल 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 सर,
तभी सर ने बोला कि केमिस्ट्री स्कोरिंग होता है। आप समझिए मेरी बात को, जब आ, आ, हम नीट की प्रिपरेशन करते हैं तो कोर आपका तो नाइन्थ से ही स्टार्ट हो जाए। यदि नाइन्थ आपका ठीक नहीं है तो भाई देखो फिर तो आप उसी क्राउड के हिस्सा हो जाओगे, जो आप फिर आपको उसमें पार्टिसिपेट करने में भी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि फिर आपको जैसे दोन, दोनों अच्छे नहीं हो गए तो कभी कभी क्या होता है लास्ट में फिर यही होता है कैसे भी इलेवन ट्वेल्थ पास हो जाए, मार्क्स अच्छे आ जाए।
बिल्कुल।
तो आप मार्क्स तो अच्छे आने का आप करना ही करना है, बट आपको अपना कोर भी इंप्रूव करके चलना है, क्योंकि सडन टेंथ के बाद जब इलेवंथ में जाते हैं तो सारे सब्जेक्ट जैसे सर ने बोला डिटेल में आ जाते हैं, जब टेंथ में ही आपके क्लियर नहीं होंगे तो आप इलेवन ट्वेल्थ में क्या पढ़ेंगे, तो इसीलिए आपको वो सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अब सर अपनी बात आगे कंटिन्यू करेंगे। जी
और बच्चों जो हम लोग बोर्ड के लिए करेंगे, जैसे सीबीएसई बोर्ड में इस समय दो सवाल केस स्टडी पर आ रहा है, चार चार नंबर के, उस केस स्टडी के सवालों को हम अलग से आपको कराएंगे, ठीक है। और एग्जाम्पलर से बहुत सारे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से सीधे के सीधे एमसीक्यू आपको पूछ लिए जाते हैं, पूरी की पूरी एग्जाम्पलर आपको डिटेल में सॉल्व कराऊंगा, चाहे एमसीक्यू हो चाहे उस पर जो है थ्योरेटिकल पोर्शन हो, सारा का सारा आपको प्रॉपर सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है बच्चों। प्रीवियस ईयर सवाल एडुकार्ट से, ओसवाल से, जितने भी प्रीवियस ईयर सवाल हैं वो कराए जाएंगे। चार असर्शन रीज़न आपके बोर्ड में आते हैं, असर्शन रीज़न के भी अलग से वर्कशीट हम लोग तैयार करेंगे, मैं पर्सनली तैयार करूंगा एक एक लाइन एनसीईआरटी से। आपको पता है एनसीईआरटी की एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। और हम लोग क्या करेंगे, मैं पर्सनली मैं ज़रूर नितिन सर से कहूँगा कि ये हम करेंगे कि जब हम लोग कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर देंगे, मैं कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा, उसके बाद एक एनसीईआरटी रिवीजन सीरीज चलाएंगे, जिसमें क्या होगा कि मैं लाइन टू लाइन एनसीईआरटी पढ़ के आपको बताऊंगा कि कैसे इसके लाइन से क्वेश्चंस आपको one word, assertion reason, detail questions सारे के सारे बनते हैं।
बिल्कुल,
तो हमारा जो फोकस होगा बोर्ड प्लस नीट फाउंडेशन, ताकि आप इलेवन ट्वेल्थ में जाएं तो चार्म बन के जाएं, ना कि ढीले एवरेज।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखिए बच्चों, इस समय नीट में 610 नंबर पे एमबीबीएस मिल रहा है, 720 आउट ऑफ 610।
बिल्कुल।
मैं जब 2014 में पढ़ता था तब फोर्टी फोर एट्टी नंबर के ऊपर एम सी एमबीबीएस मिलता था। आप समझिए कितना उछाल आया है। एवरेज स्टूडेंट जो है उसके लिए नीट अब बिल्कुल जा चुका है। अगर आप क्रीम नहीं है तो आपके लिए नीट बिल्कुल बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आप ना चाहिए, आपको अगर दो तीन साल मेहनत करनी है अभी से, तो अभी से अगर आप मेहनत करेंगे तो ट्वेल्थ के बाद आपका नीट निकल जाएगा या जेई निकल जाएगा, लेकिन हाँ, या परसेंटेज अच्छे बन पाएंगे।
या परसेंटेज अच्छे बन पाएंगे तभी। हम्म।
लेकिन <clears throat> अगर आप अभी नहीं ध्यान देंगे तो एक एवरेज स्टूडेंट की तरह बिहेव करेंगे। फिर क्या होगा कि बहुत बच्चे नीट में बहुत ड्रॉप्स लेते हैं, तीन चार साल, तीन साल, चार साल, तो वो आपको इस यहाँ के फाउंडेशन से आपको बहुत मदद मिलेगी कि इलेवन ट्वेल्थ हमारा एकदम बेहतरीन होगा। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।
चलिए तो बच्चों आप आप सब लोगों को उस बैच के बारे में बता देते हैं जिस बैच के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे। आप लोग यहाँ पे जाइएगा, Foundations Classes पे आप सर्च करिएगा तो यहाँ पे आपको Maths + Science का एक बैच होगा, आप इसे क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ये बैच ओपन हो जाएगा। आप 365 वन ईयर का है जिसमें Maths और प्लस Science, 3 डेज Maths होगा, फिर फिजिक्स होगा, Science होगा, रेगुलर 6 डेज क्लास होंगी और संडे आपका टेस्ट होगा। ये आप इसे परचेज कर सकते हैं और वन ईयर की वैलिडिटी रहेगी। सर हमारे एक बार फिर से आपको uh, अलविदा कहेंगे और आप सभी लोग यदि जो भी सीरियस हैं, जो बच्चे uh, सच में अपने आप को बूस्ट करना चाहते हो, वो इस क्लास में जरूर इनरोल हो। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा, जो पुराने बच्चे हैं वो जानते हैं, जो नए हैं उनके लिए हमारी जो क्लासेज होती हैं वो बहुत अच्छी होती हैं। उसका रीज़न मैं बता रहा हूँ, ऐसा मैं क्यों तारीफ़ कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए हम हज़ार, दो हज़ार, सौ, दो सौ, तीन सौ, three hundred, four hundred, thousand, three thousand, five thousand इतने बच्चों को नहीं पढ़ाते, हम केवल थर्टी टू फिफ्टी बच्चे ही क्लास में लेते हैं। क्योंकि हमारी क्लास जो होती है वो टू वे कम्युनिकेशन होती है, हम बच्चे की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू पढ़ाते हैं। तो हमारी जो क्लास है वो इसलिए अच्छी है क्योंकि हम बच्चे से one to one direct question पूछते हैं। सन का जैसा एक्सपीरियंस रहा है लास्ट ईयर, तो एक्चुअली वो क्लास आपको बहुत इंपैक्ट देने वाली है और आपको फील भी देगी कि आप घर बैठे आप कोई अपना फिजिकल क्लास ले पा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
सिर्फ इसीलिए हम उस चीज़ को वेरी कर रहे हैं। देखिए आप बाकी जगह पढ़ रहे होंगे, I don't know, but वहाँ पे क्या है, क्राउड बहुत होता है, वहाँ पे क्या होता है, फोकस नहीं हो पाता। यहाँ पे क्या है, स्टूडेंट फोकस क्लास है, इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ और ये मैं अपने वर्ड फिर से लिखता हूँ, ये फोकस क्लास है, आपको आफ्टर वन मंथ ये समझ में आने लगेगा। यदि आपके इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है तो आप कैसे हम उस पर इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, ये सब सारी चीज़ों पे डिस्कस होता है। और मंथली हम लोगों की पेरेंट्स मीटिंग होती है, ओल्ड बैच में आपने देखा होगा, तो इस बैच में भी मंथली पेरेंट्स मीटिंग रहेगी कि आप में क्या ग्रोथ हो रही है, क्या आगे हम डिस्कस और कर सकते हैं। तो चलिए सर से मुलाकात हो ही गई, अब मैं भी आप लोगों से अलविदा लेता हूं। जिनको भी एक क्लास लेनी है 15 December को स्टार्ट हो रहा है, आज ही जाके फाउंडेशन डॉट कॉम में विजिट करके इनरोल करें। थैंक यू सो मच, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर मेरे प्यारे बच्चों।